भारत माता की भारत माता की आवाज पहाड़ी के उस पार सुनाई देनी चाहिए भारत माता की भारत माता की लद्दा के लेपनेन गवर्नर बीडी मिस्राजी केंद्रिय मंत्री संजय सेट चीफ अब डिफेंस स्ताफ जनरल अनिल चहवान तीनों सेनाओं के सेनाद्यक्ष करगिल युद्ध के समय सेनाद्यक्ष रहे जनरल वीपी मलीग जी पुर्व सेनाद्यक्ष जनरल मनेच पांडे जी वीरता पुरसकार प्राप्त सेवारत और सेवा निवरत सैनिकों करगिल युद्ध के बहदूर वीरों की माताएं वीर नारियां और उनके समस्त परीजन सेना के बहदूर जवानों और मेरे प्रिय देश वासियों आज लद्धाक की ये महान धर्ती कारगिल विजे के पचीस वर्स पूरे होने की साक्षी बन रही है कारगिल विजे दिवस हमें बताता है कि रास्त के लिए दिये गए बलिदान अमर होते हैं दीन महिने वर्स सदिया गुजरते हैं सर्दिया भी गुजरती है मौसम भी बदलते हैं लेकिन रास्त की रख्षा के लिए अपनी जान की बाजी लगाने वालों के नाम अमीट रहते हैं यह देश हमारी सेना के पराक्रमी महानायकों का सदा सर्वदा रणी है यह देश उनकी प्रती क्रतग्य है साथियों मेरा सवभाग्य है कि कारगिल यूत्त के समय मैं सामान्य देश्वाची के रूप में अपने सहनिकों के बीच सा आज मैं फिर करगिल की धरती पर हूं तो स्वाभाविक है वो स्मृतियां मेरे मन में ताजा हो गई है मुझे आध है कि इस तरह हमारी सेनाओं ने इतनी उचाई पर इतने कठीन युद्ध ऑप्रेशन को अंजाम दिया था मैं देश को विजय दिलाने वाले ऐसे सभी शुर्विरों को आधर पूर्वक प्रनाम करता हूं मैं इन सहीदों को नमन करता हूं जिनोंने कारगिल मैं मात्र भूमी की रक्षा के लिए अपना सर्वोच बलिदान दिया साथ्यों कारगिल में हमने केवल युद्ध नहीं जिता था हमने सत्य संयम और सामर्थ का अध्भूत परिचय दिया था आप जानते हैं भारत उस समय शांती के लिए प्रयास कर रहा था बदले में पाकिस्तान ने फिर एक बार अपना और विश्वासी चहरा दिखाया लेकिन सत्य के सामने असत्यवर आतन की हार हुई साथ्यों पाकिस्तान ने अतीत में जितने भी दुश्प्रयास किये उसे मुह की खानी पड़ी है लेकिन पाकिस्तान ने अपने इतिहास से कुछ नहीं सिखा है वो आतंगवात के सहारे प्रोक्षी वार के सहारे अपने आपको प्रासंगीत बनाए रखने का प्रयास कर रहा है लेकिन आज जब मैं उस जगह से बोल रहा हूं जहां आतंग के आखाओं को मेरी आवाज सीधे सुनाई पड़ रही है मैं आतंगवात के इन सरप्रस्तों को कहना चाहता हूं कि उनके नापाग मन सुभे कभी काम्याब नहीं होंगे आतंगवात को हमारे जवाज पूरी ताकत से कुचलेंगे दुश्मन को मुहतोर जवाब दिया जाएगा साथियों लगदाखो या फिर जम्मु किश्वीर विकास के सामने आ रही हर चुनोती को भारत परास्त करके ही रहेगा कुछी दिन बात इस पांच अगस को आर्टिकल थ्री सेवंती का अंत हुए पांच वर्ष पूरे होने जा रहा है जम्मु कश्मीर आज नए भविश्य की बात कर रहा है बड़े सपनों की बात कर रहा है जम्मु कश्मीर की पहचान जी ट्वेंटी जैसी ग्लोबल समीट की अहम बैठक करने के लिए हो रही है इंफ्रास्पेक्टर डेवलप्मेंट के साथ साथ जम्मु कश्मीर ले लजाख में तुरिजम सेक्टर भी तेजी से ग्रो कर रहा है दसकों बार कश्मीर में सिनेमा गर खुला है साड़े तीन दसक के बार पहली बार स्री नगर में ताजिया निकला है धर्ती का हमारा स्वर्ग तेजी से शांती और सहार की दिसा में आगे बढ़ रहा है साथियों आज लदाक में भी विकास की नई धारा बनी है सिंकुला टनल इसके निर्मार का काम शुरू हुआ है सिंकुला टनल के जरिये लदाक पूरे साल हर मौसम में देश से कनेक्टेड रहेगा ये टनल लदाक के विकास और बहतर भविश्य के लिए नई संभावनाओं का नया रास्ता खुलेगी हम सभी को पता है कि कठोर मौसम की वज़े से लदाक के लोगों को कितनी मुष्टिले आती है सिंकुला टनल के बनने से ये मुष्टिले भी कम होगी मैं लदाक के मेरे भाई बहनों को इस टनल का काम सुरू होने के लिए विशेस बधाई देता हूं साथियों लदाक के लोगों का हीत हमेशा हमारी प्रांक्पिक दम रहा है मुझे आद है कोरोना के समय में करगिल खेत्र के हमारे कई लोग कि इरान में फस गए थे उन्हें वापस लाने के लिए कि मैंने ब्यक्ति गत्स तर पर काफी प्रयास की है इरान से लाकर उन्हें जेसल मेर में ठहराया गया था और जब स्वास्त की दृष्टी से पूरी तरह संतोज जनग रिपोर्ट मिले उसके बार उन सब को उनकी घर तक यहां पहुंचाया था हमें संतोज है कि हम अनेकों जिन्दगियों को बचा पाए यहां के लोगों की स्विदाएं बड़े इज ओफ लिविंग बड़े इसके लिए भारत सरकार निरंतर प्रयास कर रही है बिते पांच वर्सों में हमने लद्दात के बजेट को ग्यारा सो करोड से बढ़ाकर छे हजार करोड के कर दिया है यानि करीब करीब छे गुना की वृद्दी यह पैसा आज लद्दा के लोगों के विकास में यहां सुविदाएं बढ़ाने में काम आ रहा है आप देखिए सड़क बिजली पानी सिक्षा पावर सप्लाई रोजगार लद्दात में हर दिसा में द्रश्य भी बदल रहा है परीद्रश्य भी बदल रहा है पहली बार यहां होलिस्टीक पानिंग के साथ काम हो रहा है जल जीवन मिशन की वजह से अब लद्दाक के नप्वे प्रतिशत से जादा गरों में पाइप से पीने का पानी पहुंत रहा है लद्दाक के युवाओं को क्वालिटी हायर एजुकेशन मिले इसके लिए यहां सिंदू सेंट्रल युनिवर्सिटी का निर्माण हो रहा है पूरे लद्दाक शेत्र को 4G नेटवर्क से जोडने का काम भी चल रहा है 13 किलोमिटर लंबी जोजिला टरनेल का काम भी जारी है इसके वजन बनने से नेशनल हाइवे नंबर बन पर भी आल वेजर कनेक्टिविटी हो जाएगी साथियों हमने देश के सिमावर्तिक छेत्रों में विकास के असाधारन लक्षत्ताई किये हैं चैलिंजिंग टास्क को अपने हाथों में लिया है बॉर्डर रोड और्डिनाइजेशन बियारों ने ऐसे लक्षों को पुरा करने के लिए अभुत्पुर्व गती से काम किया है बियारों ने पिछले तीन साल में हैं तीन सो तीस से जादा इंफ्रास्टर प्रोजेक्ट पूरे किये हैं इसमें लद्दाग के विकास कारियों से लेकर पुर्वत्तर में सेला टरनल जैसे प्रोजेक्ट भी शामिल है मुश्किल ट्रेमेंस में विकास किये गती नए भारत की छमता और दिशा दोनों दिखाते हैं साथियों आज की वैश्वीक परिस्थितियां पहले से अलग है इसलिए हमारी सेनाओं को हत्यारों और उपकरोनों के साथ साथ कार्य शैली और व्यवस्ताओं में भी आधुनिक होना चाहिए इसलिए देश दसकों से डिपेंस सेक्टर में बड़े रिफार्म्स की जरुवत मैसुस करता रहा था सेना स्वयम वर्सों से इसकी मांग कर रही थी लेकिन दुर्भाग्य से पहले इसे उतना महत्म नहीं दिया गया है कि बीटे दस वर्सों में हमने कि डिफेंस रिफार्म्स को कि रक्षा छेत्र की पहली प्रात्फिक्ता बनाया है कि इन रिफार्म्स के कारां कि आज हमारी सेनाएं कि जादा सक्षम हुई है आत्मन निर्भर हो रही है आज डिफेंस प्रकॉर्मेंट बैंक बड़ी हिस्षेदारी भारतिय डिफेंस इंडिस्ट्री को दी जा रही है डिफेंस में रिशर्ट एंड डेवलप्मेंट बजेट का भी पत्चीस प्रतिशर्ट प्रावेट सेक्टर के लिए रिजर्व किया गया है ऐसे ही प्रयासों का परणाम है कि भारत का डिफेंस प्रोडक्शन अब सवा लाग करोड रुपिय से जादा हो चुका है कि कभी भारत की जीन थी हत्यार मंगाने वाले देश के रुप्में भी थी अब भारत एक्सपोर्टर के तौर पर अपनी पहचान बना रहा है कि मुझे खुसी है कि हमारी सेनाओने पांच हजार से जादा हत्यारों और यह सैन्य उपकरों के लिस्ट बना कर यह तैक किया है कभी यह पांच हजार आइटम्स बार से नहीं मंगवाए जाएंगे माईस के लिए सेना नेत्रुत्वा को बदाई देता हूं साथ्यों डिपेंस सेक्टर में रिफॉर्म्स के लिए भी भारत की आम फोर्सित की सराना करना चाहता हूं हमारी सेनाओं ने बीते वर्षों में कई सांसिक नेने लिए हैं सेना द्वारा किये गए जरूरी रिफॉर्म्स का एक उदारन अगनी पच्च कीम भी है दसों को तक संसक से लेकर अनेक कमिटी तक में सेनाओं को युवा बनाने पर चर्चाएं होती रही है भारत के सैनिकों की आउसत आयू एवरेज एज ग्लोबल एवरेज से ज़्यादा होना यह हम सबकी चिंता बढ़ाता रहा है इसलिए यह भी शाय बर्षों तक अनेक कमिटियों में भी उठा लेकिन देश की सुरक्षा से जुड़ी इस चुनावती के समाधान की पहले इच्छाशक्ती नहीं दिखाई गई शाय कुछ लोगों की मानसिक्ता ही यसी थी कि सेना मतलब नेताओं को सलाम करना परेड करना हमारे लिए सेना मतलब एक सो चालीस करोड देश वास्चों की आस्ता हमारे लिए सेना मतलब एक सो चालीस करोड देश वास्चों की शान्ती की गारंटी हमारे लिए सेना मतलब देश की सिमाओं को सुरक्षा की गारंटी अगनी पत्योजना के जरिये देश ने इस महत्वपुन सपने को एड्रेस किया है अगनी पत्का लक्ष सेनाओं को युवा बनाना है अगनी पत्का लक्ष सेनाओं को युद्ध के लिए निरंतर योग्य बढ़ाए रखना है दुर्भाग्य थे राष्ट्य सुरक्षा से जुड़े इतने संवेदंसिल विशे को कुछ लोगों ने राजनीति का विशे बना दिया है कुछ लोग सेना के इस रिफाम पर भी अपने ब्यक्तिकत स्वार्थ में जूटकी राजनीति कर रहे है यह बही लोग है जिन्होंने सेनाओं में हजारों करोड की गोटा ले करके हमारी सेनाओं को कमजोर किया यह बही लोग है जो चाहते थे कि एरफोर्स को कभी आदुनीक फाइटर जेट ना मिल पाए यह बही लोग है जिन्होंने तेजर फाइटर प्लेइन को भी डिब्बे में बंद करने की तैयरी कर ली थी साथ्यों सच्चा यह है कि अगनीपत योजना से देश की ताकत पड़ेगी और देश का सामर्थमन युवा भी मात्रु भूमी के सेवा के लिए आगे आएगा प्राइवेट सेक्टर और प्रामेंट्री फोर्सेट में भी अगनी विरों को प्राश्पिक्ता देने की गोच्छनाएं की है मतहरान हों कुछ लोगों की समझ को क्या हुआ है उनकी सोच को क्या हो चुका है ऐसा ब्रह्म भला रहे हैं कि सरकार पेंशन के पैसे बचाने के लिए ये योजना लेकर आई है मैं जड़ा ऐसे लोगों की सोच सिर्फ शर्म आती है लेकिन मैं ऐसे लोगों से पूछना चाहता हूं जड़ा कोई मुझे बताए आज मोधी के शासनकान में जो भरती होगा क्या आज ही उसको पैंशन देना आए गया उसको पैंशन देने की नौबत 30 साल के बाद आएगी और तब तो मोधी 105 साल का होगा और तम नभी मोधी की सरकार होगी क्या मोधी जब 105 साल का होगा तीस साल के बाद जो पैंशन बचेगा उसके लिए मोधी ऐसा आज लीती है जो आज गाली खाएगा कि क्या तरक दे रहे हैं है कि लेकिन साथ्यों कि मेरे लिए दल नहीं कि बेसर्वों परी है और साथ्यों मैं आज गर्व से कहना चाहता हूं कि सेना उद्वारा लिए गई इस पैसले का हमने सम्मान किया है और जैसा मैंने पहले कहा हम राज नीती के लिए नहीं राष्ट नीती के लिए काम करते हैं हमारे लिए राष्ट की स्वरक्षा सर्वों परी है हमारे लिए एक सो चालीस करोड की शांती यह सबसे पहले है साथ्यों जो लोग देश के युवाओं को गुम्रा कर रहे हैं उनका इतिहास साथ्ची है कि उन्हें सैनीकों की कोई परवा नहीं है यह वही लोग है जिनोंने एक मामुली रकम 500 करोड रुपए दिखा दिखा कर वन रैंग वन पैंशन पर जूठ बोला था पांक सो करोड यह हमारी सरकार है जिसने वन रैंग वन पैंशन लागू किया पूर्वा सैनीकों को सवा लाग करोड रुपए से जादा दिये गए अब कहां 500 करोड कहां सवा लाग करोड इतना जूट और देश के जमानों के आँख में धूल जोकने का पाप यह बही लोग हैं जिन्नोंने आजहादी के साथ दसक बाद भी सेना की मांग होने के बावजुद भी देश के वीर सैनीकों के परिवारों की मांग होने के बाद भी हमारे सहीदों के लिए बार मेमोरियल नहीं बनाया तालते गए कमीटिया मनाते गए नक्से दिखाते गए यह बही लोग हैं जिन्नोंने सीमा पर तैनात हमारे जमानों को परियाप्त बुलेट प्रूप जैगेड्स भी नहीं दी थी और साथ्यों यह बही लोग है जो करगील विजय दिवस को भी नजर अंदाज करते रहें यह तो देश की कोटी कोटी जनता के आशिरवाद है कि मुझे तीसरी बार सरकार बनाने का मोका मिला और इसलिए आज यह अव महत्पूर्ण अईतिहासी घटना का हम पुन्य समर्ण कर पा रहे हैं बरना अगर वही आ जाते तो इस युद्ध विजय की इस तवारिक को याद नहीं करतें सात्यूं का रहित क हेल की विजय को यह रहाव मिंड है किसी सरकार की विजय नहीं थी डार्गिल की भीजय के किसी डल का विजय नहीं था ह। यह बिजय का देशन će थी यह विजय देश की विरास्त है यह देश के घर्व और स्वाविमान का पर्व है कि मैं एक बार फिर कि एक सो चालिस करोड देश वाश्यों की तरफ से मेरे वीर जमानों को स्रद्धा पुर्वग नमन करता हूं कि सभी देश्वाश्यों को कि पुना एक बार कारगिल विजय के पचीस वर्ष की शुप कामनाय देता हूं मेरे साथ बोले भारत माता की यह भारत माता की जाएं मेरे उन वीर शहीदों के लिए हैं मेरे वीर भारत मा के वीर सपुतों के लिए हैं भारत माता की भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्युट